तो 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 यहां पर हम क्या कर रहे हैं कि जो पहला वाले लेक्चर था उसको जाकर के प्रोपर देख लेंगे फिर आप सेकेंड लेक्चर पर आएंगे ठीक है इससे आपको quadratic inequality समझने में प्रोप ना हो चलिए तो आते हैं linear inequality की एक्जामपर लेते हैं यहां पर x plus 1 whole power 3 2x plus 1 whole power 9 whole by x minus 6 whole power 3 4 ले ले लेते हैं यहां पर ठीक है less than 0 तो अब इस question को होगा हमें simplify करना है तो इसको कैसे simplify करेंगे यहां पर हम सबसे पहले क्या करते हैं कि सभी के हम root चेक करेंगे है यहां पर हम बहुत सकते है critical point हमको calculate करने है ठीक है critical point क्या होते है the value of x which satisfy the given expression और factor ठीक है मतलब क्या है कि अगर यहां पर x plus 1 को हम चेक करें तो यहां पर अगर minus 1 रखेंगे तो हमको x की वो value find out करें जहां पर यह 0 हो जाए ठीक है तो एक तो होगे x equal minus of 1 इस factor के लिए इस पर जाएंगे so minus 1 by 2 ठीक है और यहां पर जाएंगे तो minus 6 प्लस 6 आएगा ठीक है तो यह 3 हमारे पास critical point हो गए अब यह जो critical point होते हैं इनको ascending order में number line represent करना है कहां पर represent करेंगे तो इदर infinity होता है और दर minus infinity तो यह हमारे number line हो गई ठीक है जिस root पर जिस critical point पर even power है उस point पर हम क्या करेंगे cross का sign लगाएंगे तो यह आपर 6 पर है तो 6 की नीचे हमने cross का sign प्लेस कर दिया ठीक है then after इसके बाद क्या करना है हमे positive से start करेंगे ठीक है cross है तो sign change नहीं होगा तो फिर positive negative positive ठीक है अब sign change क्यों नहीं होगा positive से क्यों start करेंगे या फिर alternate sign क्यों change हो रहे है क्यों change नहीं हो रहे है इन सारे regions के रहा लेक्टर वर्ण को proper follow करेंगे ठीक है so x belongs to minus 1 से लेकर minus 1 by 2 ठीक है यह मारे पास final answer हो गया अच्छा हो सकता है मायन में question आता है कि linear inequality का topic कहां पर जाता है कि उसको utilize कर सकते है इसका application का है तो बेटा direct question अगर ना भी मिले ना तो suppose that मैं आपको एक question ऐसे दिया fx equals to root over 1 minus x upon में x plus 2 का whole of square whole power 3 ले ले लेते हैं ठीक है अब इसका हमें domain calculate करना है क्या निकालना है ठीक है तो इसके अंदर जो भी quantity लिखी हुई है तो क्या लिखा हुए है मारे पास 1 minus x upon में x plus 2 का whole cube ठीक है यह मैंसा greater than or equal 0 रहेगी clear है अब यहापर अगर अगर इसको थोड़ा simplify करें तो सबसे पहले इसको में proper linear format में लाना पड़ेगा तो यह हो जागे एक x minus 1 upon में x plus 2 का whole cube और यह minus यह हमने common किया तो इसका sign क्या हो जाएगा change हो जाएगा clear अब यहापर critical point चेक कर लिए हमने तो इसका 1 है और इसका minus 2 तो minus 2 बेटा पहले 1 यहाँ पर आ जाएगा इधर यह infinity हो जाएगा और यह minus of infinity हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर whole cube है ठीक है power और कि even है नहीं तो कोई tension की बात नहीं है यहाँ पर सिरे positive negative positive less than है so x belongs to minus 2 से लेकर 1 तक अच्छा less than or equal भी है ठीक है तो minus 2 से लेकर 1 तक आया लेकि यह वो solution है जहाँ पर क्या है यह inequality less than 0 थी मतलब negative थी हमें यहाँ पर वो solution भी रखने है यहाँ वो सारे points भी आएगी जहाँ जीरो के equal भी होगा ठीक है तो इस inequality को कर में 0 के बराबर करना तो 100% nominator 0 होगा denominator 0 होगा नहीं तो nominator 0 कहाँ पर होगा वो x equal 1 पर होगा तो अगर x equal 1 पर 0 होगा तो इसका मतलब x equal 1 भी इसमें included रहेगा बट अभी तो excluded है तो हमने क्या कि यह इसको close interval में कर दिया और minus 2 क्यों close म तो इस तरीके से हम जो है quadratic inequality या linear inequality की use करके domain and range को हम calculate कर सकते हूं ठीक है चलिए अब आते हैं next topic पर अपना प्रॉपर topic था यह recall के लिए अपने एक example लिया हुआ था next topic हमारा क्या है quadratic inequality ठीक है तो अगर हम बात करें quadratic inequality की तो quadratic inequality डिसकस करने के पहले आपको quadratic के बारे में कुछ term समझने पुरेंगे ठीक है तो अगर बात करते हैं quadratic function की है तो महाँ पास होता है fx equals to ax square plus bx plus c for all x belongs to real number and a does not equals to 0 ठीक है clear है अब यहाँ पर अगर quadratic है तो 100% power कितनी होगी 2 होगी अगर power इसकी 2 है है ना मतलब जो इसकी degree है वो कितनी रहेगी में सा 2 रहेगी ठीक है और इसकी जो safe होती है वो कैसी बनती है पैराबोल सेप कैसी बनेगी बेटा पैराबोल अच्छा यहाँ पर एक question जनली बनता है कि पैराबोला तो बनेगा ठीक है अब पैराबोला जो हमने पार रखे standard format में हो फोर पैराबोला पर रखे अपवर्ड डाउनवर्ड राइट वर्ड और लेफ्ट वर्ड तो यह जो है हमाँ पास चार इनमें से कौन से पैराबोला कब बनेंगे और कब नहीं बनेंगे हो सकता है कि इसमें एक दो पैराबोला ऐसे भी हो जो quadratic को रिप्रजेंट ना करते हो ठीक है तो इस बात का रीजन जाने के लिए जो हम quadratic equation discuss करेंगे तो वहाँ पर इसको proper way में समझाएंग और यह पैराबोला है आपर कब बनेंगे किस तरीके से क्या इनका formation होगा क्या graph आगा quadratic का वह फर्दर जब quadratic equation वाले topic पर आएंगे तो हम discuss करेंगे ठीक है चलिए यहाँ पा तो जो most important point है कि अगर आपको कभी भी quadratic inequality में कोई भी quadratic function दिखे है ठीक है suppose that x square plus bx plus c tag पर कोई function आप को करना क्या है basically बस आप जो भी quadratic है जितनी भी quadratic है सब का discriminant निकाल लो सब का व्यूरिक तकर निकाल लो that is b square minus 4ac ठीक है b square minus 4ac calculate करने के बाद फिर आपको क्या करना है यह आपर चेक करो कि d की value क्या है d greater than 0, d less than 0 और d equal 0 अगर किसी भी quadratic का d less than 0 है तो आप क्या करोगे उसको उ इस भी quadratic का discriminant या विवेक्ट कर 0 से छोटा है तो उस वाली quadratic को क्या करेंगे question से remove करेंगे याड़त रहेगा ठीक है क्यों remove करेंगे region उसका because कभी भी हम d निकालते हैं तो d क्या decide करता है कि इसके जो roots है ठीक है वो कैसे है कैसे मतलब real है ठीक है अब real की में भी बहुसाइब पर आते हैं हो सकता है equal हो या distinct हो या rational हो या irrational हो ठीक है जिसको बोलते है परिमे आ परिमे वास्तविक या भिन बिन इस तरीके से यहां पर जो comment करते हैं हम d को लेकर करके वह कौन करता है d वराबर 20 को माइनस 4C root पर comment करना है तो हमने d calculate करना है clear इसके बाद में अब यहां प जाएगा पहरा बोला ठीक है मतलब वो कभी भी एक्स होगाट नहीं करेगा अगर एक्स के साथ point of intersection नहीं मिल रहा है so that means we can say that कि यहां पर उससा कोई भी solution नहीं होगा root का मतलब है solution अब solution होगा नहीं तो फिर inequality में उसका काम क्या है because inequality हम set of solution लिखते हैं जहां पर हमारा inequality है वो defined रहे clear है तो अब इस चीज को समझने के लिए तो हमने सीदे सीदे एक आपको point समझा दिया जब कभी भी किसी भी quadratic equation का आपने डी calculate किया और वो डी 0 से छोटा है तो आपको क्या करना है उस quadratic equation को question से remove कर देना अब जिसका जिसका डी 0 या 0 से बढ़ा है में भी 0 से greater है तो जिनका जिनका भी डी greater than 0 या equal 0 है तो आपको क्या करना है उन सभी को factorize कर लेना है क्या करना है factorize इकोल जीरो तो 100% सीधे सीधे perfect square बन जाएगा और अगर नहीं है d greater than 0 है तो उसको क्या करेंगे factorize करेंगे splitting method के use करके या स्रीधायचार के use करके ठीक है तो यह हमारा process है quadratic inequality में जो समझना था में पहले start question पर आने के पहले जो भी quadratic given होंगी आपको उनका d calculate करना है और d calculate करने के बाद में अगर अगर किसी भी quadratic का d less than 0 पाते हो तो आप उस quadratic को as it is वहाँ से remove कर देंगे ठीक है क्या करेंगे उस quadratic को as it is वहाँ से remove कर देंगे ठीक है चलिए तो अब आते है questions पर question number first लेते हैं यहाँ पर x plus 1 whole of square x square minus 5 x plus 6 power 3 x square minus of 2 x plus 9 power 9 whole by x plus 1 whole x plus 1 whole x minus 2 whole power 9 and x minus 6 whole power 7 less than 0 ठीक है यह question था हमारे पास अब इस inequality को simplify करना है तो यहाँ पर दो quadratic हमारे पास given है पहली quadratic कौन सी है x square minus of 5 x plus 6 and second quadratic is that x square minus of 2 times of x plus 9 इस quadratic का बेटा D निकालोगे तो B square 25 minus 4ac so 24 ठीक है that is 1 अब अगर इस quadratic का हम D निकालेंगे तो B square तो बेटा B square means 4 minus 4ac तो 49 to 36 है ना तो यह क्या हो गया minus of 32 तो इसका जो D है इस quadratic का जो D है तो कैसा है D less than 0 है तो अगर किसी भी quadratic का D less than 0 तो इसको हम question से क्या करेंगे remove करेंगे correct है अब इसका D equal 1 था तो 100% यह inequality factorize हो जाएगे तो इसको हम लिख सकते है x minus 2 and x minus 3 ठीक है तो x minus 2 into x minus 3 यह inequality हो गई इसका factor हो गए है अब हम given question पर आते है क्या था मारे पास x plus 1 whole of square यह factorize हो चुका है x minus 2 और x minus 3 में power कितनी है 3 तो दोनों पर 3 3 हो जाएगी बिटा इस inequality को हमने remove कर दिये because इसका D less than 0 था और यह मारे पास बना है x minus 2 के whole power 9 and x minus 6 to the power 7 less than 0 अब यहाँ पर यह जो 2 था x minus 2 वाला term यह power 3 यह पर power 7 तो यह वाला term as it is यहाँ से क्या हो जाएगा remove हो जाएगा बिटा और यहाँ पर 6 हो जाएगा ठीक है अब यह जो हमारे पास question आपको दिख रहा होगा ठीक है यह proper फिर से convert हो चुका है कि इसमें linear equality वाले part में ठीक है तो अगर अब इसको हमें simplify करना तो हमें सबसे पहले इनके critical point गरने को रहेंगे ठीक है वही पुराना वाला process तो infinity है यहाँ पर इधर और इधर minus infinity चीक है चलो critical point चेक करते है बिटा तो इसका minus 1 इसका 6 इसका 3 इसका 2 तो सबसे पहले minus 1 फिर 2 फिर 3 और 6 even power कहा कहा पर है तो minus 1 पर और 2 पर तो minus 1 के नीचे cross का sign and 2 के नीचे cross का sign ठीक है इसके बाद में positive, negative, positive, फिर positive और फिर positive ठीक है नाव इसका जो solution हो जाएगा चूंकि हमें less than solution चाहिए था तो बिटा एक्स जो belong करेगा वो 3 से लेकर 6 के बीच में belong करेगा है ना और यह आपका answer हो लिए ठीक है तो यह हमारा process था एक बार repeat कर रहा हूँ जब कभी भी आपको quadratic inequality simplify करनी हो तो आप क्या करेंगे सबसे पहले सबसे पहले आपको क्या करना है जितनी भी coordinating है सबका discriminant calculate कर लो विवेक टकर कर कर लो d equal b square minus 4ac यह निकालने के बाद में जिसका जिसका d less than 0 है बेटा उसको remove करें question से जो बचेगा ठीक है उनको फैटराइज करके linear inequality के process से हम क्या करेंगे आगे simplify कर लेंगे ठीक है अब कुछ question है जो आपको homework के लिए है ठीक है जो आपको practice करके आने है number first है मारे पास यहाँ पे लिए तो रफ करके आ रहा चलिए number first question है आपके लिए x plus 2 whole power 3 x square minus of 4 x plus 4 whole power 9 x square minus of 3 x plus 11 whole power 12 whole by x plus 6 whole power 3 greater than 0 ठीक है second question है सेम आपके पास x minus 1 x square minus of 9 x plus 3 यहाँ पर power लग जाएगे आपकी 2 यहाँ पर ले लेते हैं 5 whole by x square minus of x plus 7 whole power 6 and x minus 6 whole power 3 less than 0 equal 0 ठीक है तो यह दो question है आपके लिए ठीक है जो आपको करने है ठीक है जिसको भी answer आ जाता है प्रॉपर तरीके से ठीक है वो क्या करें कमेंट बॉक्स में उसको answer दे देगा ठीक है ठीक है जिसका भी correct answer आएगा उसका नाम जो है last में हम next lecture पर discuss करेंगे ओके thank you जय है आपके